Hello friends, welcome back to my channel Indian kitchen. बारिश के मौसम में चाय के साथ अगर fudina puri मिल जाए तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसी के लिए आज हम fudina puri बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने गेहूं का आटा ले लिया है एक कप, उसमें हम पुदीना ऐड कर देंगे, नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार और दो टेबलस्पून जितना ऑयल ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सारी चीज़ें आटे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए वो बहुत ज़रूरी है। मैंने यहाँ पे एकदम छोटे छोटे कट करके पुदीने लिए हैं। आप इसकी ग्रेवी बना के भी ले सकते हैं और उसी की ग्रेवी से आप इसका आटा बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एकदम सेमी सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है। जब भी हम पूरी का आटा बनाए तब हमें एकदम सॉफ्ट आटा नहीं बनाना है। अब एक टीस्पून जितना ऑयल ऐड करके अच्छी तरह से मसल लेंगे ताकि हमारी पूरियाँ बहुत अच्छी बने। आटे को अच्छे से मसलने के बाद करीबन पाँच मिनट हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद हमारा आटा अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो इसके छोटे छोटे हम बॉल्स बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे एकदम मीडियम साइज़ की ही पूरी बना रही हूँ। आप जितनी बड़ी साइज़ की पूरी बनाना चाहते हैं उतने बड़े आप बॉल्स ले सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे आटे के बॉल्स बना लेंगे। बारिश के मौसम में चाय के साथ ही पूरी खाने का बहुत मज़ा आता है। अब हम पूरी को अच्छे से बेल लेंगे। तो हम जब भी पूरी बेलेंगे हमें थोड़ी सी ठीक रखनी है, एकदम पतली हमें नहीं बना लेनी है। अगर हमारी पूरियाँ एकदम पतली बन गई तो वो अच्छे से फूलेगी नहीं। और हमने यहाँ पे आटा थोड़ा सा कड़क रखा था, इसलिए हमारी पूरी भी ज़्यादा ऑयल नहीं पिएगी। तो इस तरह से हम सारी पूरियों को पहले बेल लेंगे। जब तक मैं पूरियाँ बेल रही हूँ तब तक मैंने तेल गरम करने के लिए भी रख दिया है। आप इस पूरी को बच्चों को नाश्ते में भी दे सकते हैं। आलू की सब्जी के साथ बहुत अच्छी लगती है ये पूरियाँ। तो हमारी पूरियाँ बेल के तैयार हो चुकी है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई पहले से ही रख दी थी। मीडियम फ्लेम पे ही हमें सारी पूरियों को फ्राई करना है, हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है। अगर हम हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो वो बीच में से थोड़ी कच्ची रह जाएंगी। आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमारी पूरी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ी क्रिस्पी पूरियाँ बनाई है। क्रिस्पी पूरियाँ हमारी बनेगी तो चाय के साथ खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारी पूरियाँ एकदम सॉफ्ट बनी है। मैंने थोड़ी सी सॉफ्ट पूरियाँ भी यहाँ पे बना ली थी।